Well, in this video we are going to study about uh, this article 2.3.2. Okay, so इसमें पढ़ेंगे क्या? We estimate, this is the estimation of very small distances. हम छोटे डिस्टेंसेस को कैसे एस्टिमेट करने करते हैं इसका पता लगाएँगे, और दूसरा हम एक molecule के साइज़ को कैसे डिटरमिन करते हैं ये पता लगाएँगे। तो हम अपनी चर्चा को शुरू करते हैं। देखिए, हमारी जो इसमें प्रॉब्लम रहेगी कि यदि हम एक वेरी स्मॉल साइज़ के किसी ऑब्जेक्ट को देखना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल कि आपके पास एक molecule है और molecule का जो साइज़ होता है वो एक ऑंगस्ट्रॉम के से का एक से लेके वन हंड्रेड का मल्टीपल होता है। मीन्स कि आपका जो एक का molecule का जो साइज़ होगा ना, one angstrom is equal to ten to power minus ten metre. तो जो साइज़ ऑफ the molecule होगा, हम ऐसा लिखते हैं, साइज़ ऑफ the molecule जो है वो क्या होगा, यदि आप इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करें वन ऑंगस्ट्रॉम को और कॉमा वन से मल्टीप्लाई करें एक ऑंगस्ट्रॉम को, तो ये क्या बन जाएगा जी, ये बन जाएगा, यहाँ से बनेगा ten to minus eight to ten to power minus ten. So ये अंदाज़ा लगा लीजिए कि हम एक ऑंगस्ट्रॉम का एक से लेके वन टू हंड्रेड मल्टीपल में molecule के साइज़ का पता लगा सकते हैं, राइट। ओके, सो अब सवाल है कि हम इसको करेंगे कैसे। तो उसके हमारे पास कुछ तरीके हैं जो हम ऑलरेडी जानते हैं। पहला तरीका क्या है कि आप एक मीटर स्केल का इस्तेमाल करें। अब हम चेक करते हैं कि हमारी मीटर स्केल कहाँ तक माप सकती है। देखिए, अभी तक की सूचना के अनुसार जो है आपकी जो मीटर स्केल है वो कम से कम एक मिलीमीटर की रेंज में माप सकती है, मिनिमम से मिनिमम। इसका मतलब आप मीटर स्केल का इस्तेमाल नहीं कर सकते। ओके, दूसरा तरीका आपके पास क्या है मापने का, the second method is vernier caliper का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वर्नियर कैलिपर कितना माप सकता है, जिसका लीस्ट काउंट कितना है, वो एक सेंटीमीटर का सौवां हिस्सा तक माप सकता है। मतलब यदि हम ये कहें कि least count of vernier caliper क्या होगा, पॉइंट ज़ीरो वन सेंटीमीटर। अब, अब देखिए आप ten to minus ten metre के रेंज से बहुत दूर हैं, तो ये मेथड भी फेल हो गया। आगे हम चलें, तीसरा तरीका हमारे पास है, हमने जो पढ़ा, जो अगला इंस्ट्रूमेंट है वो स्क्रू गाउज। तो स्क्रू गाउज भी क्या कर सकता है जी, एक सेंटीमीटर के एक हज़ारवें हिस्से तक माप सकता है। मैं यूँ कहूँ कि उसकी मिनिमम काउंटिंग क्या है, least count point zero zero one centimetre है। इसका मतलब ये भी फिट नहीं बैठेगा। चौथा हमारे पास तरीका क्या है, स्फेरोमीटर है। और स्फेरोमीटर जो है उसको भी आप इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि वो भी एक सेंटीमीटर के एक हज़ारवें हिस्से तक मापता है, क्योंकि उसका लीस्ट काउंट भी point zero zero one centimetre होता है और ये भी फिट नहीं बैठेगा। तो फिर हम molecule के साइज़ को मापेंगे कैसे? आगे आपके पास एक पांचवी ऑप्शन है। पांचवी ऑप्शन ये है कि आप एक ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करें। ना you can use optical microscope. अब हमने देखना है ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप में हम विजिबल लाइट का इस्तेमाल करते हैं। We use we use visible light for the purpose. अब इस पर्पस के लिए हम विजिबल लाइट का इस्तेमाल करते हैं और विजिबल लाइट की जो वेवलेंथ है वो 4000 ऑंगस्ट्रॉन्ग टू 7000 ऑंगस्ट्रॉन्ग की रेंज में है। बट आपको तो एक से लेकर हंड्रेड की रेंज में मापना है, इसका मतलब आप ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल भी नहीं कर सकते। अब आप मुझ पर शक करेंगे कि सर हम उसको देख भी सकते हैं कि नहीं देख सकते हैं। आप पेशेंस रखिए। एक छठा तरीका है, वो है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। अब अगला तरीका तरीका क्या है? Electron microscope. अब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप एक ऐसा डिवाइस है जिसकी जो रिजोल्यूशन है, आप यहाँ पढ़ सकते हैं साथ साथ में टेक्स्ट, कि उसकी जो रिजोल्यूशन है वह 0.6 ångström. So this resolution is 0.6 ångström और ये आपका पर्पस जो है वो हल कर देगी। तो हमें सबसे पहले तो हमने ये सीख लिया कि हम जब आ, छोटे साइज़ के जो ऑब्जेक्ट है उनको हमने देखना हो और जो वन टू हंड्रेड की रेंज में आता हो उसको हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से उसका साइज़ जो है वो डिटरमिन कर सकते हैं। सवाल का अगला हिस्सा, आप बताइए कि आप एक molecule के साइज़ को कैसे देखेंगे। अब हम उसकी ओर चलते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक प्रक्रिया अपनाते हैं कि हम सबसे पहले क्या करेंगे। एग्जाम्पल के लिए, for example now for example we are going to determine the now size of the molecule. अब हमारे प्रॉब्लम का अगला हिस्सा क्या है, साइज ऑफ the molecule. अब हमने molecule के साइज को डिटरमिन करना है। इसके लिए हमने जो सैंपल लिया है, जो हम इसमें सैंपल चूज करेंगे वो सैंपल होगा ओलाइक एसिड का। तो this sample is of oleic acid, right, O L E I C, ठीक है। इसके लिए आप क्या करेंगे, आप ऐसा करेंगे कि आप एक सैंपल के लिए एक सेंटीमीटर क्यूब ओलाइक एसिड लेंगे और फिर आप उसको एल्कोहल में डाल देंगे। और एल्कोहल कितना ले लेंगे, 20 सेंटीमीटर क्यूब फॉर एग्जांपल। इसमें आपने क्या किया, आपने एल्कोहल, अल्कोहल ओके में आप ओलाइक एसिड को डाल देंगे, ठीक है। दोनों को आप मिक्स कर देंगे, उससे आपके पास एक नया सोल्यूशन बन जाएगा।
फिर क्या करेंगे आप, उसमें से एक सेंटीमीटर क्यूब उस सोल्यूशन में से एक ड्रॉप उठाएँगे। Okay, then what we will do, उस ड्रॉप को उठाने के बाद आप दोबारा फिर से उसमें वन ट्वेंटियथ मतलब फिर उसमें आ, जो है वो डाल देंगे, अल्कोहल फिर डाल देंगे दोबारा फिर से। आप you will take one centimetre cube of the solution, one centimetre cube of the solution हम चूज करेंगे और उसमें क्या करेंगे, दोबारा फिर से plus twenty centimetre cube alcohol डाल देंगे। ओके, अब आप देखें कि जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओलाइक एसिड क्या हो चुकी है, ओलाइक एसिड की कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगी, one divide by twenty into twenty centimetre cube हो जाएगी। Okay, this is so easy to understand. आप देखें कि इसको समझना बहुत आसान है, हम यहाँ समझा रहे हैं आपको। अब हम क्या करेंगे, अब हम अगले स्टेप में क्या करेंगे, हम एक कंटेनर लेंगे ऐसे, और इस कंटेनर में हम will take some water in it, हम इसको पानी से भर देंगे और पानी से भरने के बाद हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक पाउडर छिड़क देंगे और इस पाउडर का नाम क्या है, लाइकोपोडियम पाउडर। इस पाउडर को हम यहाँ छिड़क देंगे इसके ऊपर। Will just sprinkle lycopodium powder. हम लाइकोपोडियम का पाउडर यहाँ छिड़क देंगे, उससे क्या होगा, एक लेयर बन जाएगी। फिर हम क्या करेंगे जी, फिर हम इसके ऊपर जो ड्रॉप्स ऑफ एक वी वॉल्यूम की जो ड्रॉप है वो ऐसे इसके ऊपर डालेंगे और ऐसे हम एन ड्रॉप्स डाल देंगे। तो टोटल वॉल्यूम क्या हो गया, total volume of volume of drops कितना हो जाएगा जी, ये हो जाएगा एन वी सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। ठीक है, अब हम देखेंगे कि इसमें ओलाइक एसिड कितना है। एक ड्रॉप हमने कहाँ से ली है, इस सोल्यूशन की ली है। ओके, और उसके एक सोल्यूशन में एक ड्रॉप में इतनी कॉन्सेंट्रेशन जो है वो ओलाइक एसिड की है। Concentration of oleic acid in the solution जो हमने बनाया है, तो इस वॉल्यूम में एक ड्रॉप में यदि आप देखें तो one by four hundred part of solution है। तो हम यहाँ लिखेंगे amount of oleic acid in the solution. तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपको समझना ही है, ये, ये यहाँ लिखा है। अब amount of oleic acid in the solution क्या होगा, ये आपके पास हुआ टोटल वॉल्यूम, ये इतने ड्रॉप्स हैं और एक ड्रॉप में one by four hundred part of oleic acid है, तो दिस मच सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। अब हम आगे देखेंगे Now the solution of this oleic acid क्या करेगा? This spread very fast on the surface of water. अब ये पानी के सरफेस के ऊपर ये स्प्रेड हो जाएगा। This will spread very fast on the surface of water. यहाँ यहाँ ये स्प्रेड कर जाएगा, राइट। और इसमें हमने ये ध्यान रखना है कि हमने इसकी एक मोनोलेयर बनानी है। इसकी जो लेयर बननी चाहिए वो मोनोलेयर होनी चाहिए। मोनोलेयर का मतलब एक सिंगल लेयर होनी चाहिए। अब ओलाइक एसिड के ऊपर अगला ओलाइक एसिड का molecule नहीं बैठना चाहिए, इतना पतली हमने लेयर बनानी है। ओके, सो इस पार्ट का जो एरिया हो जाएगा वो ए हो जाएगा और इसकी जो थिकनेस होगी, ये जो लेयर है ना, इस लेयर की जो थिकनेस हो जाएगी वो टी हो जाएगी। तो आप देखें कि जो सरफेस का एरिया क्या होगा, वॉल्यूम का जो फार्मूला होता है ना, वॉल्यूम का फार्मूला होता है एरिया इनटू थिकनेस। तो ये जो, ये जो इस पार्ट का एरिया इनटू थिकनेस आएगा ए इंटू टी, ये किसके बराबर है? ये है एन वी, ये ड्रॉप से ही बना है ना, into one by four hundred centimetre cube, और ये दोनों पार्ट जो है वो अब बराबर हो जाएँगे। सो we have ना this thickness. अब आप इन दोनों इक्वेशंस को बराबर कर दें, हम इसको ऐसे लिखते हैं कि हमारे पास आ जाएगा एरिया इंटू थिकनेस, ये वॉल्यूम हो जाएगा, और यहाँ हो जाएगा N V into one upon twenty into twenty, right. This is centimetre cube, this is centimetre cube. तो ये जो थिकनेस आपके पास आएगी वो आएगी N V upon twenty into twenty time A centimetre. कितना आसान है। अब आप देखो जरा, आप बोलेंगे जी सर आपने तो ये थिकनेस निकाली है। अब ये जो थिकनेस है ना वो कुछ इस तरीके से है कि जो ओलाइक एसिड के जो molecule हैं उनकी मोनोलेयर है। ओके, तो अब ये जो मोनोलेयर है ना, ये इतनी मोटी जो मोनोलेयर बनी, इसकी थिकनेस टी है। तो ये थिकनेस जो है ये अपने आप में ये जो ओलाइक एसिड के molecule का जो डायमीटर हो जाएगा। और इस तरीके से हम molecular diameter of oleic acid determine कर सकते हैं। और ये बड़ी मज़ेदार बात रही। हम इसके साथ आपके साथ एक और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम साथ में कर लेते हैं। बहुत सुंदरता से यहाँ एक्सप्लेन किया है चीज़ों को। तो ये रहा हमारे पास एग्जाम्पल नंबर 2.5। अब इस एग्जाम्पल नंबर 2.5 में कहा गया है कि अब देखिए कि if the size of the nucleus, यदि जो न्यूक्लियस का साइज है वो उस रेंज में है ten to minus fifteen to ten to minus fourteen metre. Okay, if the size of the nucleus is of the range of ten to minus fourteen to ten to minus minus fifteen to fourteen metre, size of the nucleus जो है, size of the nucleus, किस रेंज में है? This is in the range of ten to power minus fifteen metre to ten to power minus fourteen metre, इस रेंज में है। इसको हम स्केल अप करेंगे आ, कि इसको एक शार्प पिन की टिप के बराबर कर दिया जाए, ठीक है, हम इसको स्केल कर देंगे, बट रफली the size of the atom. तो यदि यदि इसके न्यूक्लियस के साइज़ को एक पिन के साइज़ का बना दिया जाए, इतने इस साइज़ का बना दिया जाए, तो आपसे पूछा गया है कि तो आपके एटम का साइज़ क्या होगा, ये सवाल है। और आप अज्यूम कर सकते हैं कि जो पिन का जो टिप ऑफ द पिन है ना, उसकी जो साइज़ की जो रेंज है ten to minus five to ten to minus four metre है। तो यदि आपने, आप देखिए, आपने यदि जो न्यूक्लियस का साइज़ है वो पेन की टिप के बराबर किया है, तो क्या किया आपने इसको, आपने क्या किया इसके लिए, size of the size of the nucleus after scaling, आपने जब इसको स्केल किया ना, तो आपने क्या किया कि ten to power minus fifteen को ना टेन टू पावर टेन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये बन गया ten to power minus five metre. और ten to power minus fourteen को भी टेन टू पावर टेन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये हो गया ten to minus four metre. और ये हो गया size of the tip of pen, ये टिप ऑफ, ये हुई टिप ऑफ शार्प पेन जिसके साथ आप लिखते हैं, ठीक है। अब देखिए कि जो न्यूक्लियस का साइज होता है ना, नहीं सॉरी, एटम का जो साइज होता है उसमें भी हम यही प्रोसेस फिर फॉलो कर देते हैं। We know that size of an atom क्या होता है, size of an atom is is ten to power minus ten metre. Atom का साइज तो ten to minus ten metre की रेंज का होता है। आफ्टर स्केलिंग, अब आप यदि इसको स्केल करते हैं तो आप क्या करेंगे, आप इसको ten to minus ten metre को ten to power plus ten metre के टेन के साथ मल्टीप्लाइंग फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, but you will have ten to power minus ten plus ten metre हो जाएगा। So this is just one metre, ten to power zero metre means it is just one metre. अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि यदि आप न्यूक्लियस के साइज को एक शार्प पेन की टिप के बराबर बना देते हैं, ऐसे देख लीजिए आप, यदि आप न्यूक्लियस के साइज़ को अज्यूम करते हैं कि वो एक शार्प पेन की जो टिप है उसके बराबर यदि आप बना देते हैं, ठीक है, तो आपके एटम का जो साइज़ है वो वन मीटर की रेंज में चला जाएगा। यही हम इस एग्जाम्पल से सीखते हैं। Thank you so much.